5G phones under ten thousand rupees, दस हजार के अंदर काफी कम 5G phone देखने को मिलते हैं, क्योंकि ये बजट भी कम है और 5G phone महंगे भी आते हैं। बट इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे तीन 5G phone बताने वाला हूं जो कि आपको दस हजार के बजट के अंदर देखने को मिलेंगे और उनके अंदर आपको फीचर भी काफी कमाल के देखने को मिलेंगे। First Poco M6 Pro 5G, ये स्मार्टफोन अभी कुछ टाइम पहले ही लॉन्च हुआ है, काफी अच्छा स्मार्टफोन आपको देखने को मिलता है। अगर मैं इसके फीचर्स की बात करूं तो इसके अंदर आपको 6.79 इंच की फुल एचडी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है। इसके अंदर आपको 90 एचजेड का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, तो ये काफी अच्छी बात हो जाती है। दस हजार के बजट के अंदर आपको 90 एचजेड का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। साढ़े पांच सौ निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलेगी जो कि थोड़ी सी आपको कम देखने को मिलेगी, बट यहां पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, तो ओवरऑल आपको डिस्प्ले काफी अच्छी देखने को मिलती है। अगर इसके प्रोसेसर की बात करें तो स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 देखने को मिलता है जो कि स्नैपड्रैगन का होने वाला है। इतनी खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलती है, ये आपको सस्ते स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलेगा, बट ओवरऑल आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। एंड्रॉइड 13 का सपोर्ट इसके अंदर देखने को मिलता है और MIUI 14 का सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो ये काफी अच्छी बात हो जाती है। Poco M6 Pro 5G camera की बात करें तो बैक में आपको दो कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलेगा जो कि 50 प्लस दो एमपी का होने वाला है। ठीक ठाक परफॉर्मेंस इसकी भी आपको देखने को मिलेगी। फ्रंट में आपको सिर्फ आठ एमपी का कैमरा देखने को मिलता है जिससे आपका काम चल जाएगा, बट ये इतना खास नहीं होने वाला है। अगर बैटरी की बात करें तो पांच हजार एमएच की बड़ी बैटरी आपको देखने को मिलेगी, साथ ही में 18 वाट की चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो ओवरऑल काफी अच्छी होने वाली है। पांच हजार एक काफी बड़ा नंबर हो जाता है। इसके अंदर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, 3.5 mm का जैक भी देखने को मिलेगा और पांच ज्यादा आपको 5G बैंड भी देखने को मिलेंगे। इसका जो चार चौसठ वाला वेरिएंट है ये आपको दस हजार से ग्यारह हजार का देखने को मिलेगा, बट ऑफर के साथ ये आपको दस हजार से नौ हजार के अंदर भी देखने को मिलेगा, तो आप चाहे तो इसको भी देख सकते हैं। सेकंड Redmi 12 5G, ये स्मार्टफोन भी आपको दस हजार के अंदर देखने को मिलता है और इसके फीचर भी पहले वाले स्मार्टफोन के बिल्कुल सेम देखने को मिलते हैं। 6.79 इंच की फुल एचडी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है, नब्बे एचजेड का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा और साढ़े पांच सौ निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलेगी। इसके अंदर भी आपको स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिससे इसकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक हो जाती है, बट इतनी खास नहीं होने वाली है। एंड्रॉइड 13 और MIUI 14 का सपोर्ट इसी के साथ आपको देखने को मिलता है। पांच हजार एमएच की बैटरी देखने को मिलेगी जो कि 18 वाट की फास्ट चार्जिंग से काम करने वाली है, तो ओवरऑल इसके अंदर भी आपको सेम बैटरी देखने को मिलेगी। अगर मैं यहाँ पर कैमरास की बात करूं तो कैमरास भी बिल्कुल आपको सेम देखने को मिलते हैं। पचास एमपी प्लस दो एमपी का आपको रेयर कैमरा देखने को मिलेगा और आठ एमपी का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। जो इसका रेयर कैमरा आपको देखने को मिलेगा, इसके साथ आप एक हजार अस्सी पी तक की वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे थर्टी एफपीएस के अंदर, तो ये भी काफी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर भी आपको पांच हजार 5G के बैंड देखने को मिलेंगे और साथ ही में यहाँ पर भी आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा, थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक भी देखने को मिलता है। इसका रेट भी आपको सेम दस हजार से ग्यारह हजार का देखने को मिलेगा। थर्ड Lava Blaze 5G, ये स्मार्टफोन भी आपको काफी बढ़िया देखने को मिलता है और लावा आपको इंडियन कंपनी भी देखने को मिलती है, इसी वजह से थोड़ा सा और ज्यादा खास हो जाता है। अगर मैं इसके फीचर्स की बात करूं, 6.5 इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि 90 एच के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। अगर इसके प्रोसेसर की बात करें तो वो आपको काफी ज्यादा ठीक देखने को मिलता है। मीडियाटेक का 700 प्रोसेसर देखने को मिलेगा जिसकी परफॉर्मेंस आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। साथ ही में एंड्रॉइड 12 का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल इसका जो प्लेटफॉर्म है वो काफी ठीक ठाक रहने वाला है। अगर कैमरास की बात करें तो बैक में आपको तीन कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है जो कि पचास एमपी प्लस दो एमपी प्लस जीरो पॉइंट तीन एमपी का होने वाला है, जो कि एक वीजीए कैमरा होने वाला है। और फ्रंट में यहां पर भी आपको सेम एट एमपी का कैमरा देखने को मिलता है। तो ओवरऑल इन सभी कैमरा आपको सेम से देखने को मिल जाते हैं। अगर इसकी बैटरी की बात करें तो सेम आपको पांच हजार एमएच की बैटरी देखने को मिलेगी और अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। यहां पर भी आपको थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक देखने को मिलेगा, 5G बैंड देखने को मिलेंगे और फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको देखने को मिलता है। ये आपको चार जीबी रैम प्लस तीन जीबी की वर्चुअल रैम के साथ देखने को मिलेगा और एक सौ अट्ठाईस जीबी की आपको इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगी। तो बाकी के अंदर देखने को नहीं मिलती है, बट यहां पर आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी की स्टोरेज देखने को मिलेगी। तो इसका रेट भी आपको दस हजार से ग्यारह हजार रुपए देखने को मिलने वाला है, बट सेल के अंदर और ऑफर के साथ आप इसको दस हजार के आसपास परचेस कर पाओगे। तो ये थे वो तीन स्मार्टफोन जो कि आपको 5G देखने को मिलेंगे और दस हजार के अंदर देखने को मिलेंगे। कमेंट करके आप कुछ भी पूछ सकते हैं। Thanks for watching.